ऐलो फ्रैंड्स अधियोनि में फेली रहां, इनीटी आइस के प्लेफ्रॉन पे आपको सब बहता है तो पहले क्लास आपको में लिए चुकी होगी ठीक है तो यह आपके सेकेंड क्लास है ठीक है दूशी बात चीह याद रखना कि मैं आपके तरफ से इतिकल हूँ ठीक है तो आप भी इतिकल है ना कि ऐसे नहीं की चीज़ों को इधर उधर करने लग जाओ अगर आप स्टाइटिंग मैं से करोगे तो चीज़ी सही नहीं रहेगी मुझे कहीं से भी पता लगा कि कोई क्ला सीदर उधर कर रहा है तो आई विल टेक के एक्शन मतलब ठीक है मैं उसको काई कोट से बाइकोट कर जूँआ मैं से इसी बात की है तो यह याद रखना देखो आप चीजों के सिस्टम के साथ चलना आप अपना फायदा देखो सबसे में इंपोर्टेंट चीज यह तो आपको लिस्ट करके मैं जब सेहर करूंगा तो यही आपको मिलीगा आप इधर-उदर कोई कुछ नहीं करेंगा ठीक है अब देखो अपना कल पहले किलास हो चुका अब आज मैं बताओं को कि जैसे एक्जामीनर जो होता है उसका मैंसेट होता है वह किस तरीके का होता है मतलब जब कोई कोफी चेक करना तो यह बहुत जरूरी है जानना कि वह आपसे किस तरीके के आंसर क्या पेक्षा करता है ताकि आप 10 आउट ओप 5 या 6 नमबर आप 11 यह 8 नमबर तर भी पहुत जा सकता 15 नमबर के क्यूशन है तो मेरा कहना मतलब यह है कि जब अपने एक्जामीनर को मैंड के सेट को समझेंगे भाई एक्जामीनर जो होता हूँ इस तरीके से कोफी चेक करता है यह सारी चीजे है तो आपको जब जान लेंगे तो आपको आ अगे बढ़ेंगे तो अपने को टूद अपने बढ़ेंगे वह यह एक्जाम की दिमांड यह इस तरीके से आंसर लिखना चाहिए उनकी आप एक्जाई ही होती है तो अपने उसी तरीके से बोल रहे तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा अपने लिए ठीक है अब देखो मैंने कल भी आपको चीज़ समझाए था कि मार्ट डिविजन जैसे मालो कि 2013 में क्या होता बारापंट पास नंबर का आहे थे क्यूशन और उन्होंने 25 क्यूशन बना दिये थे दो यूपीसी को बरोशा नहीं वह हमेंसा पैटर्न अपना चेंज करते रहता है ठीक है तो दस बीज नंबर की क्योशन भी यहाता है ठीक है तो यह डिफरिंटिंट इन्यचल होता है और यह बालों की इस्टेट पीशी एकजाम में यह एक लेवल होता है आठ अध्यान समझता जो में चीजे समझदने का परियास का रहा हूं ठीक अब देखो इंटोडेक्शन पार्ट में आपको मैक्सिमुम जो नंबर मिल सकते हैं वह 012 नंबर का कोई है ठीक है उसमें 0.5 मिल सकता है कि याद रखना कि आप अगर अच्छा लिखते हो फिक्स अगर आपको तोड़ा बहुत विए इधर उदर गया ठीक है अगर बहुत खराब लिखा तो सब्सक्राइब बात है कि आपको जीरो नंबर भी मिल सकता है मार्क्स डिवाइड होते है तो इसी आड मार्क्स एक नकी LEO तो इंपोटेंस होता है यह जात रखना है तो पहली बात एक चीमद रखना है है कि यह होगा कि अब देखो कॉंटेक्स पिर में बारा बार बता रहा हूं कि कॉंटेक्स्ट के संद्व में ये बहुत इंपोरेंट होता है कॉंटेक्स और इसके जो मैं मार्क हो इसी का वह इसका भी देखेंगे अब आप दिको ध्यान से तो यह रखना कोंटेक्स बहुत इंपोर्टेंट है कोंटेक्स के अपको नंबर मिलेंगे तो क्यूशन के डिमांड है वह है उस कॉंटेक्स में लिखा है मतलब जैसे में अगर अगर थीमी नहीं पकड़ पाते हैं तो कुछ भी आपने को तरह से लगता कि हमने बहुत क्या होता कि बच्चे उनको अच्छे लगता कि मैंने तो पूरा सब कुछ अच्छे से लिखा ठीक है और पता लगा कि कोंटेक्स जो है उसमें वह समझा है नहीं जो उस कोंटेक्स में पूछ रहा है और उसमें कुछ और ही संदब लेके उसाइज दीए लिख दीए तो या हो रहा है 50 आप समझ पारे 50 नहीं समझ पारे कॉंटेक्स डेड नंबर अर बालों की लिख के रपेज तो भर के आगे कुट्व नंबर देगा तो आधा नंबर आपको देखिए उस साइड कर देगा ठीक है तो यह चीज याद रखना ठीक है आप तो देखो यह दो नंबर स गोंता है वालों 15 नंबर कर रहेगा तो तीर नंबर की एक सिंपल से समझ पर खोगो ठीक है कि तो मेरे किनेस में तो यह समझ ना कि सबसे पहले सीब इन्ट्रॉडेक्शन और बता दूँगा इन्ट्रॉडेक्शन को कशा अच्छा बनाया जा सकता हूं सारी चीज़े में ब क्लास्वर्म के इस्टोडेंटर मैंने सब को बोला कि पीवाई क्यू आप बार बार देखो और मैंस के खास्तोर से पीटी ओचे मैंस दोनों को मैंने बोला कि उनके पीवाई क्यू आप बार बार देखो यह याद रखना जब तक यह काम नहीं करोगे तब तक आगे नहीं तो इसको जितना अच्छे तरीके से आप करोगे तो अब डेकों समझने लग जाओगे यह किस कॉंटेक्स में देखो क्या होता था तो उनको पेपर इतना नहीं लगेगा उनको पूछा है इसने पहले भी इन्होंने क्यूशन पूछे होगे तो इससे पूछेगा अच्छे यह किस एंगल से पूछता है क्या सारी चीजे है वह आपको समझने आ जाएगा तो यह हमेंसा याद रखना यह बहुत इंपोर्टेंट है ऐसे नहीं आएगा बार बार आप आपको देखना तभी कॉंटेक्स्ट है फिर जब आप क्यूशन आप लिखोगे तो फिर मैं कमेंट करूँगा कि नहीं यह जो आपने लिखा है आपके कॉंटेक्स्ट ही बाहर जा रहा है क्यूशन की डिमांड है नहीं और इनको कोई यह नहीं बताता कि भाई आपकी क्या कॉंटेक्स्ट है घर कंटेंट के सब्सक्राइब क्या होता चाहिए चीज बारिक है यह से में कोचिंगों नहीं की है तो मुझे एक अच्छा घसा नब होगा तो बता रहो नो हो आपकोई मतलब नहीं तবक है अच्छा है 10 में से ठीक है डे दो 3 नमबर रटे-रटाए कमेंट होते हैं वो लिखके दे देता है इसे बचों कभी कभी उसका अपग्रेडेशन नहीं होता है इसी याद रख लेना तो भाई सब्सक्राइक सी बात मेरी नेटी जिमेदर यह बनती कि जिसे मैं तुम्हें सिखा रहा हूँ अब मैं इसको भी चेक करूंगा तो सब्सक्र है तो सबसे में चीज यह कि आपने कॉंटेक्स समझ लिए क्यूशन का या ऐसे जो भी है अब आपने उसके अपूरिंग कंटेंट लिखो गया तो कंटेंट में चीए रखना कि कौन सा कंटेंट लिखना अब लिखो मैं भी स्टार्टिंग पहली बाद जब मैं तैसी देने अर कौन सा फॉस्ट कोईंट होना जाए को फॉर्ट और कौन सा फाइप और कितने लिखने चाहिए यह बहुत बता दूंग देरे उससा जी समझ में आज आज आए तो सबसे में इंप्रेंट होगे अब कंटेंट कैसा होना चाहिए तो कंटेंट का वह तीन नंबर है किता कि मुझे अच्छे नंबर मिले यही चोटी-चोटी चीज़ है जो टोपर में अरे एक जो फाइनल जो लिस्ट में आता है और लास्ट में रहता है उसमें यही अंतर है वह अच्छे से कॉंटेक्स को समझ लेता है कंटेंट में यह सोच लेता है कि मुझे कौन सा पॉइंट पहले डालना है कितने पॉइंट मुझे डालना है क्यूचन की डिमांड तीन च्या डायमेंड से में पासवाज में पॉइंट डाल दी बस अपना फ्लोचाट बनाए फटा-फटशेव डाल दी ठीक है और मुझे और अधा लंबर यहां से सब्सक्राइब यहां से तो ब सब्सक्राइब बढा'll शयूजtalk। आपके साथ में जा रहा है आपको सब्दों से पढ़के ही बहुत सारे वह पचास-साठ साल के बैठे रहता है उड़को पता रहता कि भाई ये बच्टे की लेंग्वेज यह है तो इकल क्या देश को बर्बाद करेगा क्या करेगा तो आपकी लेंग्वेज अच्छी होनी चा और कहीन लोग जो राजनितिक बस्ताचार इस तहरीकी जो भूमी का होने के करण है आज भी गरीबी को समयंत्र नहीं कर पा रहा हैं प्रण्टु इसका मतलब यह भी नहीं है कि सरकार परयास नहीं कर सरकार का पर यह बढ़ खिशा की तरब बढ़ रहा है फर रहां तो मेरा लेंग्वेज आपकी होनी चाहिए पहली बात यह जाद रखना है बासा आपकी ऐसी हो कि मदूर लगे बोलते हैं कि करिक हाद से नलाइस करते हैं आपकी लैंग्वेज वह आपको दिखा दीए गगी जिए उपन पाइश नमर साथ नमर का यहां पर हो गया तो अब करेंट के साथ लिंक और एक्जाम्पल देना यह बहुत इंपोड़न टाइज यह आट है फिर बता रहो एक दिन में नहीं आईगी आपको धीरे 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 यह चीज़े आएगी तो यह चीज़े याद रखना कि यह करेंट के साथ जो है अब फिर में बता रहा हूं अभी मैंने इस्टाइटिंग वीडियो लिए तो उसमें मैंने बता है ताब असी टाउंटी रेशियो रखो आप फिर बाद में जब आपके स्टाइटी पार्ट बहुत अच्छे से हो जाएगा तो फिस सिक्स्टी ट जिसे मालों की सोशियोग्यों में कास्ट चैंस की अकोडिंग इतना इतना ही सारी चीज़े हैं ठीक है और कोई गॉर्मेंट वालों नहीं स्की मैं वो बता दिया को के साथ एस एक्जांपल देके आपको अगे बढ़ना ठीक है फिर बात एती कंकूलोजन में कंकूलोजन फ चीज इस तकी है ठीक है तो लगो मेरे माला कि टैना ओट ओफ आराम से चानल पाई जा सकते हैं ठीक है अगर अच्छा आप इस तरीके से आगे बढ़ोगे और पंदा नमबर में से लगो लगो आठ या साढ़े आठ नमबर तर आप पॉसक्ते है नो नमबर तर की माने चलो 1000 यहाद रख तो यहThis नमबर आराम से 10 नमबर वाले पाये जा सकते हैं तो यह जो किजिए है उत लख लेना मझा फिर बारतारों वांइंड में और कि किलास बार बार देकना आप्टे पार बार रहेगे तो यह चीजिये तक आपके मैंड में फिक्स नहीं बोलते ना कि खुला सांड जो हो रहता है फिर वही कम करेगा कुछ भी लिखके आओंगे तो यह सिस्टेमेटिक देखो मैं फिर एक बार बता दिता हूं क्या क्या इंपोटेंट उस तरीकी ध्यान से समधना इंटोटेक्शन अच्छे तरीकी इंटोटेक्शन यह रहना ही चाहिए हर क्यू लुड़ हमेशा यह रहना चाहिए कि मतलब आपको कंसाइस करना है उसको कंसाइस करके आपको यह बताना है कि यह चीज यह थी और इसको ऐसा किया जाए तो ऐसा भैतर होगा और हम विश्वास करते हैं कि हम अगर इस दिशा में आगे बढ़ेंगे तो बेर ज़िए समयशे करते हो हर चीज को नेगेटिव वेसे देखते हो कोई भी आप पॉजिटिव अंगल देखी नहीं पा रहे हो तो मैं यह बता रहा हूं कि आप फिर विरुक्रेशी के लिए नहीं है आप फिर जाओ आप सीधा सीधा जाके इन्वोल करो अपने आपको राजनेता बनो अगर दस में से आपके पांस से लेके च्छा नंबर के बीच में आ रहा है तो भाई एक्सलेंट है यह मैं बतार के टॉप 10 के लिए यह चीजी याद रखना आप यूप कर जाओगे इसने में गारंटी बता रहा हूं पंदा नंबर में से इतने नंबर आ रहे हैं जिसे मैं अगर नंबर वाले में आपका ठीक है तो भी ठीक है एक अच्छा लेवला है आप आराम से पूरा से कंप्लेट अच्छी रेंग से से लेक्शन पाँ जाओगे तो यह चीजी याद रहा हूं कि यह चीजी माइंड में रखो पंदा नंबर वाले में आपके साड़े चैसे ल द्राइब प्रेंद नंबर निचे रहीं के ढ़िए अब हीचा तो यह चीजी याद रखना अब इस वाली कंडिशन में को मालो कोई है अब मालो की एक नंबर आ रहा दो नंबर आ तो उसको बहुत मेहनत करने के जरू होता है इस यह आद रखना अर्य इदर मालो की जीरो से तो के लिए पुछ है कि लेए बना को और निमा पर फिर, वंकिt में नहीं पहुत है कि आप वे आपके नोंबं की धून्प का है स्मय नमबर वहाँ पहुत को दुप जो देखो मैं वह उच्पी आपको बता रहाँ कि कैसे एक एक्जामीन कोपे चेक है उनको क्या दिया जाता है तो वह जहांसे समझ ना इहां 5000 में बता हो कि केसे चाहिए किता नंबर्पा कर हैं किस नंबर की तब मैं किस नंबर से आदा दूओं इंट्रोडक्षन कंटेक्स लेंगे з tocaht किस तरीकわかुंड का है किस थरीक से दब आप साल लिखे मुझे ही बेंगेreated अब सबसे पहले इंट्रोडक्षन थे कि अगर मालो की अच्छा अगर करेंड कर दिया ठीक है और उसकी डिफिनिशन नब तो आपका एक अच्छा इंड्रोडेक्शन भड़ जाता है तो एजी है रखना सबसे देखो सेंपल सेंपल तरीका इंड्रोडेक्शन तरीका ना शुरू हता है कि आप उस क्यूशन देम उठाओ सबसे हैं दूसरा उसके बारे मता दो कि यह है अब एक तरीक होता है कि अपने को सबसे पहले बेस्टेशन देसे उस तरीके से भी कर सकते हो एक लेजी का उसके भी याद रखना कि मतलब अभी स्टार्टिंग में कि एक पेज में आप इंड्रोडेक्शन होना चाहिए तीन चाहिए लाइन से जादा नहीं मतलब यह बोला जाता कि 25-30 वर्ट से जादा नहीं होना चाहिए तो आप देखो नंबर सोचलो कि लगवा लगवा एक के संतिंग नंबर इंट्रोडेक्शन का मिलता है मतलब दोनों एक नंबर के मिलता है आठ नंबर के मिलता है तो वर्ड भी अपने जो इसी एक कोड़ें डिवाइड करो देट्सों का है तो सब्सक्राइब इस पचीस हो चाहिए याद रखना तो यह दिए प्रैक्टिस में आज है कि वह किते नवर लिखी तो सब्सक्राइब ना चाहिए अपना उत देशे वह भी है ठीक है डूशी बात आप जब भी इंट्रोडेक्शन लिख रहे हो अच्छे एक्जांपल का यूज करो आप ठीक है अगर आप जितने अच्छे आपके एक्जांपल रहेंगे उतने ज्यादा जिसे करेंट अपेश आपने आपने कोई अच्छी संतन की रिपोर्ट आपने बता दी ठीक है तो ज सकता है तो इजी याद रखना है अब देखो अब ज्यान से समझेंगे तो यह थी कि भाई सकारात्म टिपने अगर आपने अच्छे लिकाद भूहिंक अच्छी है आपके भूहिंक अच्छी तरी से व्यवस्तित है भूहिंका संस्रिप्त है परसें की विश्य संदर से किसी बच्छे का पड़के नहीं इसमें कुछ कमी है उसमें सुधार करना है तो मैं क्या बोलूगा लिखने का प्रयास करें मतलब एक सीमा होती है ऐसे ने कुछ भी लिख रहे हो आप बहुमी का लिखती से हम किसी पक्स में जुखाव रहने जिबचे अर ऐसा ने कि आप ब क्या बहरत में सरकार की एक पनुल समयश्य है मतलब भारत की सरकार ही इसका में जमेदार है प्राबलिक यहां इस्टार्टिंग में जाना नहीं लोगों का काम होता है दूशी बात जो मालों की बही इंडोडेक्शन जो पूछा है और मालों जैसे गरीब कर इंडोडेक्शन अदम पर ट होया तो यह चोटी ऐसी चीज़े होती है ना वह ची याद रखना हमेशा तक हमेशा के हमेशा अपने को शाकरने वाली बिल्कुल सिंतल यह तो यह चीज़ आद रखना कि एकदम सथीक 오랜만 क estás जो उस question के context में बिल्कुल सही बैठ रही है, तो यह चाहिए है आप रहा है, ठीक मुट ठीक मुट अराम से करेंगे एकूँ अराम से करेंगे एकूँ अब बात आदिए आज अपने यह तर्क करेंगे फिर आगे करेंगे अब बात यह आती कि बैर परजिंटेशन कैसा अपने आंसा का ठीक है तो वह भी बहुत मैंतुक होता है उसका मैं जैसे बता देता हूं जहां से समझना तो आपने इंटोडेशन से लिखना शुरू किया यह आपने लग लग पचीती शुड़ में यहां आपको कम्प्रेट होगे धान से समझना ही चीज अब दूधान से समझना एक चीज है कि में बोडी मात आप फ्लोचार्ट का यूज करो तो यहां पर मालों कि कोई एडिंग देदी है अपने फूट प्रसेशिंग इंडेस्ट्री में बोड़न क्या करना चाहिए तो इसके बाद में एक फ्लोचार्ट बना कि डाइबंस यह फ्लोचार्ट में बताऊंगा कौन कौ प्रसेशब्तार के साथ अच्छी से लिखा तो बहुत एक वेवस्तित होना चाहिए तो यह चाहिए तो यह याद रखना तो वह होगा उतना अच्छा लगेगा आपका अंसर ठीक है जितना अच्छा लिखोगे उतना जादा बेरतर रहेगा अब देखो अब क्योशन में क्या फ्लोचार्ट को यूज़ किया जाए क्या है वो सारी दॉट की दीमांड की अपने लुद को करना ते कि अ तो वो तो मैं सिखा दिए आपको ब्लूट का अच्छा प्रिव किया गया है अब जैसे मालों समझों यह क्या चीज है अब देख लेहान से समय देना कि ब्लूट के करीके से उसकर ना आप देखो यह इंट्रोडेक्शन पर लिख दूगा अब उसके बाद है भारत में बेरेज़दर के कारण क्या है एक दम ब्लूट पॉइंट यहां पर पहला कारण दूसरा कारण तीसरा कारण च्यार कारण पास पास पारण अब ब्लूट पॉइंट कोई गोला लगाता है को एरो लेगा के लिखता है वह अपना प्रेंस्टायल है तो यह आज गया देहां से समय देना कि ब्लूट पॉइंट उसकर के से विजवता है अब तो यह सबसे मैं इमप्रेंटा है कि जो लिंग एंड फ्लो बीट्विन पर अब यह जब इस परिग्राफ में आप जा रहे हैं पहले बार लिंक होना चाहिए लिंक के वर्ड वहां पर पर प्रवाद चाहिए तो रिखती पड़े तो एक दो फ्रिक्शन नहीं लगने चाहिए कि यहां आगया कभी उसको बताने लगना चाहिए यह खाशित होती है तो परिग्राफ के जब भी आप पॉइंट एड़ों कर रहे हो तो एक लिंक है जो दिखना चाहिए दो परिग्राफ है तो यह फ्लो ऐसा होना चाहिए कि आप आराम से उपड़ता चलाए जाए तो यह ज चैमिनर को आप जितना चीज़े सिंपल करके दो गए तो आपके लिए उतना ही बढ़िया होगा यह याग रख दो ठीक है तो फिर बार बता रहा हूं कि यह चीज़े अच्छे तरीके से समझ जाए यह बहुत इंपोर्टेंट है जो हैडिंग होती है उसका भी आपको अच सास्निक कमिया है तो यह हेडिंग बुद अच्छे तरीके से बनाओ उसके से करके लिकाओ फिर चाहो तो आप इसको ब्लीट पॉइंट को लिख सकते हो फिक में तर यह भी है अनो चार्ट बनाके भी आपको लिख सकते हो ठीक है यह यहाद रहा है तो मेरा कहने मतलब है कि इस तरीके से आपको चीज से हेड्लाइन तो आपको देनी पड़ेगी और जितना हेडिंग अपने परवाई तरह को से लेख तो क्या लिखने जा रहे हो तो उसके हेडिंग बनाओ आप एक अच्छा साथ तरीके से आप लिखने का प्रियास कर सकते हो ठीक है दूसे बात आपके हेंड्राइटिंग होनी चाहिए बस मैं फिर उतना रिडियाबल होनी चाहिए एक चीजिए रहने चाहिए मतलब जैसे माल जब भी लिखो दूर दूर वर्डों को लिखो नसरी को पहली बात ठीक है उसने आराम से खूब पेज मिलते हैं तो आराम से उस अब जाल भी बहुता है हैं राइटिंग इतना जादर हो लें कि आपका सेलेक्शन यह नहीं होगा पन सबसे पहले डियावल होनी चाहिए ऐसा पर स्टोकार्ट पी टीए सारी चीजिए जाद नहीं तो वो चीज़ याद रहा है ठीक है फिर वार बतारों कि यह ज़िए अब जिस कोंटेक्स्ट मालों को अब आप से वेरिफाइड मांग रहा है तो आप लोगुमेंट दो पर आपको लिखना पड़े हैं ऐसे नहीं प्लोचार्ट डाइग्राम के तो आप दे रहे हो हाँ वह आपका आर्ट है कि बहुत सारे बच्चे की होता है कि उस टाइब इ तो इसी तरीक से अपको डिखारत और यहां पर गोड़ेंगा इसा ँसी में पास करेंगे तो इसा एक वह शाट नहीं नहीं होता है आपको एक पास कराएगा ऐसे नहीं होता है सारे क्यों से इसे क्यों से नहीं आप उसे कवर करके जान जाएए इसलिए कोई भी सब्जेक्ट यह मत सोचना कि यह यह यूपी से भी नहीं पूछ लिए फुचर में भी नहीं पूछेगी ऐसा माइंडशेट लेकर कभी भी आगे की मत बढ़ना तो यह चीज़ें याद रखना तो जितने भी क्यूशन की जो पार्टा सब पर धान देना अलिकोली लेना तो सले बस भी आप ऐसे काम करो जी एस वन तुरी को सब इंपोर्टेंट है इस तरह किसे आपको इकोली है सब चीज़ों को लेकर चाना है अब जब म हो सकता है क्या नेगितिव हो सकता है यह अपरोच आपके अंदर हो जाने चाहिए और जितना जन्दी होगी उतना ज्यादा मैं तो यह चीज़ें याद रखना और निमंद में जो है उधरन का यूज कर सकते हो एक्जांपर करेंड़ पैट से कहीं से भी ले सकते हो केसे सब्सक्राइब करना क्या पॉजिटिव इसे जो माल में डिसी ने लिए हो इसको क्या पॉजिटिव क्या नेगितिव यह आप अपनी लाइफ में उपलाएगा उसे ज्यादा बहुत फायदे बन रहेगा अपने यह ठीक है दूसी बात देखो निमंद में जब आप को टेश अंसर राइटिंग वो दो हमें चीज एक ही है एक चीज ही आप रहा ठीक है अब डिक्टें कल वाल राजेशन जी कल से अपन करेंगे आदा गंटे ज्यादा क्लास नहीं होने ठीक है अगी मैं बतारों क्या आपको देखने में आपको ज्यादा दिक्कत ना हो ठीक तो कल यहां से लेक्टे खिरी रहेगा अपना यहां से तो थैंक्स वर वाचिंग फिर कल मिलते हैं अपन ठीक है अब को भी डावड़ा परसनल या पोल करके पूछ सकते हो मेरे को मैसेज भी पर स्टक्रटिक थैंक्स वर रूचिए